है। इसीलिए कहता हूं एनिवर्सरी को मिस मत करो, बड़े प्रोग्रामों को मिस मत करो, अपलाइन जो बड़ी है जिसको आप रोल मॉडल मानते हो इसकी कोई भी मीटिंग में मिस मत करो, कंपनी कोई प्रोग्राम होता है भीलवाड़ा उसको मिस करो। वो स्विच कब ऑन होता है? वो एक ऐसा स्विच होता है जब आदमी को खुद पता नहीं चलता कि वो स्विच कहाँ है और उसको कौन ऑन कर सकता है। वो ऑटोमेटिक ऑन होता है उस माहौल में जाने से। वो व्यक्ति कर सकता है, वो किसी व्यक्ति से मिलने से हो सकता है, वो बड़े प्रोग्राम में जाने से हो सकता है, वो कोई परिवार में परिस्थितियां आई उसकी वजह से हो सकता है, वो कोई किताब पढ़ने से ऑन होता है। और वो स्विच जब ऑन होता है ना तो आदमी का डर खत्म हो जाता है मनोज सर, वो बड़ा गेम खेलने के लिए तैयार हो जाता है, उसके अंदर जुनून पैदा हो जाता है, उसके अंदर आग पैदा हो जाती है, उसके कुछ कर गुजरने की तमन्ना उसके भीतर ऑटोमेटिक पैदा हो जाती है। उसको लोगों का डर गायब हो जाता है कि लोग क्या कहेंगे। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को लोग बोलते हैं RCM में ये तो पागल हो गया, सारी चीजों को भूल के RCM में वो जो पागलपन है, वो जो जुनून है, वो जो आग है, वो जो उत्साह है, वो जो डिटर्मिनेशन है, वो जो RCM के प्रति लगाव है ना, वो जिस दिन ऑन होता है ना मनोज सर, उस दिन फिर वो इंसान नेशनल लीडर बन जाता है सर। उसकी आग, उसकी तपस, उसकी वर्किंग, उसके काम करने के तरीके है ना, दुनिया को प्रभावित करने लग जाते हैं। वो जिस गली से निकलता है ना, उस गली में नेगेटिविटी नाम की चीज जिंदगी में गायब हो जाती है सर। और वो स्विच जब तक आदमी का RCM में ऑन नहीं होता ना, तब तक आदमी को अलग अलग परिस्थितियों में, अलग अलग माहौल में, अलग अलग सेमिनारों में, अलग अलग प्रोग्राम में रेगुलर डालना चाहिए सर। मेरा ये स्विच ऑन कब हुआ था? मैं राजा राम जी से मिला था और उनका बयालीस हजार का जब चेक देखा तो मेरा स्विच ऑन हो गया कि यार मेरे से कम पढ़ा लिखा मेरा भाई है, मेरे से कम नॉलेज रखता है, सुंदर मेरे से कम है, दारू पीता है, जर्दा लगाता है, बोलना उसको ठीक से आता नहीं, पर्सनैलिटी उसकी इतनी अच्छी नहीं है, मेरे से कम पढ़ा लिखा है, वो अगर RCM में बयालीस हजार ले सकता है तो मैं तो उससे बड़ा ले सकता हूं। और सर राज की बात बताता हूं, मेरा पैसे से ऑन हुआ, और जब पैसे से ऑन हुआ फिर मैं उसे माहौल में चला गया, और जब जब माहौल में मैं जाने लगा, चाहे वो कंपनी विजिट है, चाहे वो सेमिनार है, चाहे वो मीटिंग है, तो वो स्विच मेरा ट्रिप होने ही नहीं दिया कभी। अच्छा, वो स्विच ऑन होता है मनोज सर, हर इंसान का होता है जिंदगी में एक बार काम करने के लिए, उत्साह, जुनून, पागलपन बनता है, लेकिन अगर आदमी उस माहौल से दूर होने लगता है ना तो वो वापस ट्रिप हो जाता है, उसकी ये बीमारी है। इसीलिए जितने भी महान और कामयाब लोग होते हैं ना, वो अक्सर आपको एक बात बोलते हैं कि माहौल में रहो, माहौल में रहो। क्यों बोलते हैं? अच्छा, कोई भी अध्यापक या टीचर या लेक्चरर कॉलेज में हजारों लोगों को, बच्चों को पढ़ाता है, लाखों लोगों को बच्चों को पढ़ाता है, अगर वो चाहे तो अपने बच्चे को घर में भी तो पढ़ा सकता है सर, लेकिन कोई भी लेक्चरर, टीचर या प्राचार्य अपने बच्चे को स्कूल क्यों भेजता है? क्योंकि वो जानता है केवल पढ़ाई इंपॉर्टेंट नहीं है, माहौल इंपॉर्टेंट है, माहौल। और RCM BUSINESS में भी मैं तमाम लोगों को बताना चाहता हूं सर, दो चीजें इंपॉर्टेंट है सर। पहला, आप RCM करते क्यों हैं, आपका करने का कारण क्या है, उसको स्पष्ट लिखिए।
क्यों कर रहे हैं आप RCM BUSINESS? मेरा एक यूट्यूब पे वीडियो पड़ा है, आपका पीएमएफ क्या है, प्राइमरी मोटिवेशन फैक्टर क्या है। और प्राइमरी मोटिवेशन फैक्टर आपका जब आ जाए ना बाहर, उसको कागज पे लिखो कि मेरे को इसलिए करना है। वो गाड़ी हो सकता है, वो घोड़ा हो सकता है, वो आपके परिवार पे हुआ कर्जा हो सकता है, वो घूमने फिरने का मौका हो सकता है, वो देश विदेश की यात्रा हो सकता है। आपका प्राइमरी मोटिवेशन फैक्टर, आपका नेशनल लीडर बनने का कोई टारगेट हो सकता है, है ना। आपका वो कौन सा कारण है उसको लिखिए। और RCM BUSINESS में जिसका कारण मजबूत होगा ना सर, वो इतिहास बनाएगा सर। RCM में कुछ नहीं, कारण मजबूत करिए। करने का नहीं, करने के RCM में हजारों कारण है, करने का एक मजबूत कारण पकड़िए मनोज सर, एक मजबूत कारण, और उसके पीछे पूरी जिंदगी लगा दीजिए सर। मेरी गारंटी है सर, RCM BUSINESS आपके परिवार में इतना पैसा देगा, इतना प्यार देगा, मान सम्मान देगा, दौलत देगा, शोहरत देगा, आपका दामन छोटा पड़ जाएगा सर। और जब वो कारण मिल जाए ना, फिर आपको लिखना है कि जब तक ये पूरा नहीं होगा मैं रुकने वाला नहीं हूं सर। दक्षिण अफ्रीका में एक कबीला है सर, और वहां की ऐसी मान्यता है कि वहां का सरदार जब नाचने जाता है ना तो बारिश आती है। तो एक इंटरव्यू वाला बीबीसी वाला चला गया, उसने कहा ऐसे कैसे हो सकता है, क्या उसकी भगवान से बात होती है? तो वो सरदार के पास चला गया और सरदार को जाके बोलता है कि सर बताइए, मैंने सुना है आपके बारे में, आप जब नाचने जाते हो बारिश होती है, ऐसा क्यों होता है? तो सरदार थोड़ी देर शांत रहा, उसके बाद बोला, उसने कहा दो बातें होती है सर। पहली बात ये कि जब मुझे भरोसा हो कि बारिश आने वाली है मैं तभी नाचना शुरू करता हूं, पहला। और दूसरा, मैं जब एक बार नाचना शुरू करता हूं ना, फिर मैं तब तक नहीं रुकता हूं जब तक बारिश आ नहीं जाए। मैं तमाम लोगों को बताना चाहता हूं सर, आपने RCM ज्वाइन किया है ना, तो सबसे पहले आप भरोसा करिए कि ये बिजनेस आपको अमीर बना सकता है। इस बिजनेस में क्वालिटी है आपको पैसा देने की, शोहरत देने की, सिक्योरिटी देने की, रोल मॉडल बनाने की, गाड़ी घोड़ा देने की, है ना, देश की मदद करना, समाज की, आप जो करना चाहते हो ना, जितना बड़ा टारगेट ले सकते हो ले लीजिए, RCM BUSINESS सारे टारगेट पूरे कर सकता है। भरोसा कैसे होगा? भरोसा होगा अपलाइन के साथ रहने से, भरोसा होगा कंपनी विजिट करने से, भरोसा होगा बार बार सेमिनार में जाने से, भरोसा होगा बड़े प्रोग्रामों में जाने से, भरोसा होगा एकेडमी प्रोग्राम अटेंड करने से, भरोसा होगा किताबें पढ़ने से। तो भरोसा नहीं है ना तब तक आप कर रहे हो ना काम, वो डाउट है सर, वो डाउट से रिजल्ट नहीं आता है। मुझे माफ करना सर, डाउट मत करिए सर। डाउट करोगे ना तो जिंदगी में पछताना पड़ेगा सर। फॉर एग्जाम्पल, एक पंडित जी थे, मुझे माफ करना कोई पंडित जी हो तो नाम ले रहा हूं, है ना, ऐसे एक कहानी है, आपको मजा आएगा। एक पंडित जी थे, वो रोजाना सुबह मंदिर जाते थे और मंदिर के रास्ते में ना एक बेल खड़ा था, बेल, रोजाना बेल देखते थे वो। वो बेल के ऐसे सींग थे गोल ऊपर से। तो पंडित जी को शंका हो गई कि यार ये बेल के जो सींग है ना, इनका और मेरे सिर का साइज एकदम बरोबर लग रहा है। अब कोई भी चीज का शंका हो जाए ना मनोज सर, फिर नींद नहीं आती है, फिर बेचैनी छा जाती है। अब वो रोजाना सुबह जब मंदिर जाए ना तो उस बेल के साथ दोस्ती करने लग गया। कभी उसको चारा डालता, कभी उसको रोटी डालता, कभी उसको पेड़ा खिलाता, कभी उसको गुड़ खिलाता, कभी उसके हाथ से टच करता। धीरे धीरे उसने नजदीकियां बढ़ानी शुरू की और एक दिन पंद्रह दिन के बाद हिम्मत करके उसने बेल को गुड़ रखा और बेल जब गुड़ खाने लगा तो उसने अपना सिर उन सींगों के बीच में डाल के देखना चाहा कि शंका दूर कर लेते हैं यार।
जैसे ही सिर उसके सींगों में गया ना, बैल को लगा ये टक्कर मारेगा, बैल ने सिर हिलाया तो सिर फंस गया, सिर फंस गया तो उसने दो बार इधर पटका, दो बार इधर पटका, और तीन चार बार इधर उधर पटक के बाद में सिर निकला तो दूर जाके पड़ा। दो तीन लोग आए, उठाया, मिट्टी माटी झाड़ी, वो जोर जोर से हंसता ही जाए। उसको कह रहे भाई लगी तो नहीं तेरे, तू हंस रहा है पागल, हम तो बात कर रहे हैं, तेरे चोट तो नहीं लगी? उसने कहा चोट तो नहीं लगी पर शंका दूर हो गई, सिर का साइज, सींग का साइज थोड़ा सा बड़ा था, अगर बड़ा नहीं होता तो आज मर जाता। मैं तमाम लोगों को बताना चाहता हूं सर, जो लोग शंका करते हैं ना, वो किसी ना किसी बेल के सिर में सींग फंसा ही लेते हैं। मनोज सर, बाईस साल का अनुभव बता रहा हूं, मैंने ऐसे हजारों लाखों लोगों को देखा है सर, जो RCM में लेवल आने के बाद बाहर चले जाते हैं सर। पता है क्यों? क्योंकि RCM पे बिलीव नहीं है। नई कंपनी आ गई उसके चक्कर में पड़ गए, नई अपलाइन मिल गई उसके चक्कर में पड़ गए, ग्रुप बदल लिया। नहीं नहीं सर, शंका मत करिए सर, भरोसा करिए। दक्षिण अफ्रीका का कबीले का सरदार ने क्या बोला? मैं नाचता तभी हूं जब मुझे भरोसा हो जाए बारिश आने वाली है, पहला। और दूसरा, एक बार जब मैं स्टार्ट हो जाता हूं मैं तब तक नहीं रुकता जब तक बारिश नहीं आ जाए। आज की मीटिंग की मेन बात बता रहा हूं सर, अगर आपने RCM ज्वाइन कर लिया और आपको भरोसा है कि ये बिजनेस लाखों लोगों की तकदीर बदल रहा है, मेरी भी बदलेगा, तो सर पूरी ऊर्जा लगाइए सर, पूरी एनर्जी लगाइए, आधी अधूरी मत लगाइए सर। आधी अधूरी से रिजल्ट नहीं आते हैं सर। मोबाइल नंबर है दस, आप मोबाइल नौ तक लगा के घंटी करना चाह रहे हो, आ जाएगी सर? सर अच्छा दस की जगह पंद्रह लगा दो, आ जाएगी क्या सर? नहीं सर, पूरा प्रोसेस कंप्लीट करिए सर, तो ही आप बड़ी कामयाबी पे जाएंगे सर। और RCM BUSINESS में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको अलग से करना पड़ता है। मुझे बहुत सारे लोग मीटिंग के बाद पूछते हैं सर कोई मूल मंत्र दे दो। अब क्या मूल मंत्र दूं बताओ सर, बाहर किसी को मत बताना, भगवान की सौगंध सर, पिछले बाईस सालों में मुझे आज तक पता नहीं चला RCM में करना क्या पड़ता है सर। कपड़े पहनने हैं, बात करनी है, दो ही काम है सर। पहला सर कपड़े पहनने हैं, बात करनी है सर। कपड़े बदलने हैं, व्यवहार बदलना है, दुकान बदलनी है सर, इसके अलावा कुछ नहीं बदलना सर। पहला क्या बदलना है? कपड़े बदलने हैं। प्रोफेशनल बन जाइए ना सर। एक डॉक्टर प्रोफेशनल होता है इसीलिए पैसा कमाता है, एक इंजीनियर प्रोफेशनल होता है इसीलिए पैसा कमाता है, एक सैनिक प्रोफेशनल होता है। आप चेक करिए आप प्रोफेशनल हो या नहीं हो सर। प्रोफेशनल बन जाइए, कोट पैंट और टाई में आ जाइए, प्रोफेशनली रोज लोगों से बात करना शुरू कर दीजिए। पहला काम कपड़े बदलिए, दूसरा काम दुकान बदलिए, बाजार का प्रोडक्ट खरीदना बंद, RCM का प्रोडक्ट खरीदना शुरू, दूसरा काम। और तीसरा काम क्या है सर? तीसरा काम है व्यवहार बदलना है सर। आज से पहले इधर उधर की बातें करते थे, अब दो प्लान रोज देना चालू कर दो, आए तो बेस्ट, नहीं आए तो नेक्स्ट। सौ करोड़ की आबादी है सर, एक मिनट में पिचपन बच्चे पैदा होते हैं और आदमी की मूलभूत तीन आवश्यकताएं होती है सर, रोटी, कपड़ा और मकान। तीन आवश्यकताएं होती है, रोटी, कपड़ा और मकान, और तीनों आवश्यकताएं RCM में पूर्ति होती है सर।
आदमी अमीर क्यों नहीं बनता? ये उसकी इनकम की थाली है, उसके नीचे तीन छेद है, एक रोटी का, एक कपड़े का, एक मकान का है सर। इनकम एक तरीके से आ रही है, जा रही है तीन तरीके से। अगर RCM को सीरियस करना शुरू कर दिया तो रोटी से भी इनकम आएगी, कपड़े से भी इनकम आएगी सर, मकान वाली हो सकता है इनकम जाए। अब आ रही है तीन तरीके से, जा रही है एक तरीके से, तो थाली भरेगी या नहीं भरेगी सर? हंड्रेड परसेंट भरेगी सर। तीन ही काम है RCM में सर, खरीदना, बेचना और जोड़ना। स्टार्ट हो जाइए। सौ करोड़ की आबादी है, उनकी चिंता मत करिए जो मना कर रहे हैं, उनकी चिंता करिए जो यस कर रहे हैं। और RCM BUSINESS में फुल टाइम काम करना शुरू कर दीजिए। दो लोगों को रोज प्लान बताना शुरू कर दीजिए, जो लोग काम कर रहे हैं उनकी मदद करना शुरू कर दीजिए। सारे लोग नहीं करेंगे और सारे करने भी नहीं चाहिए सर, चिंता मत करिए। बहुत सारे लोग ज्वाइन करेंगे, छोड़ के जाएंगे, जाने चाहिए सर। अगर नहीं जाएंगे तो रोड कौन बनाएगा? हेलो, वेटर कहां से लाओगे? दर्जी कहां से लाओगे? सोना कौन बनाएगा सर? सारे नहीं करेंगे, सारे करने भी नहीं चाहिए सर। इसीलिए सर एक ट्रेन है ना, जयपुर से चलती है, मुंबई जाती है, रास्ते में 500 स्टेशन है। सारे स्टेशनों पे लोग चढ़ते हैं क्या? नहीं सर, लोग उतरते हैं, चढ़ते हैं, उतरते हैं, चढ़ते हैं। हर स्टेशन पे कुछ लोग उतरेंगे, कुछ लोग चढ़ेंगे। आप टेंशन मत लो सर, कोई गधा उतरेगा तभी तो कोई स्टार भी चढ़ेगा। इसीलिए टेंशन मत लो जो छोड़ के जा रहे हैं सर, आप केवल प्लान दिखाते रहिए। राजा राम जी एक बहुत सुंदर सिद्धांत बताते हैं कि सर जब आग जल रही हो ना, उसमें लकड़ी डालते रहिए सर, आग जलती रहेगी सर। भूत मरेगा तो पिशाच जागेगा, पिशाच मरेगा तो भूत जागेगा सर। आप क्यों चिंता कर रहे हो? लेकिन गोल बनाइए सर, लक्ष्य बनाइए। लक्ष्य नहीं होता जिसका जीवन में, ऐसे वो बह जाते हैं जैसे लाख हजारों पत्ते पानी में बह जाते हैं। गोल बनाइए, लक्ष्य बनाइए। लक्ष्य नहीं होगा ना तो कहीं नहीं पहुंचेंगे। और मजे की बात बताऊं मनोज सर, मुझे नहीं पता इस मंच पे यह बात आपको बतानी चाहिए कि नहीं बतानी चाहिए, ट्रेनिंग की पार्ट है। सत्तानवे परसेंट लोग RCM में कहीं नहीं पहुंचेंगे। राजकुमार सर, 97% लोग इस बिजनेस में कहीं नहीं पहुंचेंगे। 3% लोग इस बिजनेस में अमीर बनेंगे, अथाह दौलत कमाएंगे सर। अथाह का मतलब वो नहीं, लिमिटेड नहीं, अनलिमिटेड सर, अनलिमिटेड। ये दुनिया का महान ऑर्गेनाइजेशन है सर, दुनिया का महान प्लेटफॉर्म है जहां कितना भी पैसा कमाया जा सकता है, कोई लिमिट नहीं है सर। और एक राज की बात बताता हूं सर, जिस दिन RCM शुरू हुआ था ना, उस दिन एक महीने का कंपनी का टर्नओवर पचास हजार का था। आज कंपनी का टर्नओवर सौ करोड़ का है। तो जिस भी व्यक्ति का आज टर्नओवर पचास हजार का है, बाईस साल बाद उसका टर्नओवर सौ करोड़ का होगा या नहीं होगा राजकुमार जी? इसका मतलब आज जो कंपनी कमा रही है, बाईस साल बाद वो आपकी इनकम होगी या नहीं होगी सर? और सर पिछले बाईस सालों में तो कंपनी ने बहुत सारी चीजें सीखी है, आपको तो प्लेटफॉर्म मिल रहा है सर। हमने जब शुरू किया था तब तो केवल कपड़ा था, आज सात सौ से ज्यादा प्रोडक्ट है सर, पंद्रह हजार से ज्यादा डिपो है सर, लाखों दुकानें हैं, लाखों पिकअप सेंटर है सर, हजारों प्रोडक्ट नए लॉन्च हो रहे हैं सर। इसका मतलब क्या है सर? जो कामयाबी लोगों को पिछले 10 सालों में, 15 सालों में या 22 सालों में मिली है, मेरी बात को ध्यान से सुनना, वो कामयाबी अगले 5 सालों में आपको मिल सकती है सर। क्योंकि जनसंख्या लगातार बढ़ रही है सर, महंगाई लगातार बढ़ रही है सर, बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है सर, मार्केट में कोई ऑप्शन नहीं है लोगों को रोजगार देने का, और हिंदुस्तान वर्ल्ड का आज सबसे ज्यादा पॉपुलेशन का नंबर 1 कंट्री बन चुका है। इसका मतलब क्या है? हिंदुस्तान में 63% लोग युवा है और 2055 तक विश्व का सबसे जवान देश कौन सा रहेगा पता है? हिंदुस्तान रहेगा। इसका मतलब राज्य सरकार और केंद्र सरकार के पास नौकरी की कोई व्यवस्था नहीं है। RCM में आप कितने भी लोगों को रोजगार दे सकते हो। अच्छा, कंपनी की तरफ से कोई बाउंडेशन है मनोज सर कि आप दो ही कोई बता सकते हो?
नो, कोई बाउंडेशन नहीं सर।
सर कोई बाउंडेशन नहीं है, कितने भी ज्वाइन करा सकते हो, कोई सी भी स्टेट में करा सकते हो, कोई सी भी गांव में करा सकते हो सर। 10,000 करोड़ रुपए कंपनी की आज एसेट्स है, उसके आप 45% मालिक हैं। थोड़ा सोचना, बाहर मार्केट में एक पान का खोखा चलाने वाला 5,000 रुपए नहीं 50,000 रुपए दे दो, 45% मालिक नहीं बनाएगा। 10,000 रुपए करोड़ की कंपनी सर, उसका आपको 45% मालिक बनने का मौका मिला है और कोई बाउंडेशन ही नहीं है। आप पढ़े लिखे को ज्वाइन करवाइए, अनपढ़ को ज्वाइन करवाइए, गांव को करवाइए, शहर को करवाइए, किसी भी स्टेट में करवाइए, कहीं भी करवाइए, कितने भी करवाइए, अच्छा कितना भी सामान खरीदिए, कोई बाउंडेशन नहीं है। 1000 का, 2000 का, 5 करोड़ का, 50 करोड़ का, कितना भी बेचिए, कोई बाउंडेशन नहीं है सर। खुले सांड है सर हम तो सर, कितना भी किया जा सकता। अरे एक आतंकवादी छुप के हमला करता है सर, छुप के हमला करता है और पूरे हिंदुस्तान को दहला देता है। हम तो खुले सांड है सर, कितने भी लोगों को। क्या ये नौकरी में संभव है? क्या ये दुकानदारी में संभव है? आप कलेक्टर बन जाओ, क्या लाखों लोगों को रोजगार दे सकते हो? आप मंत्री बन जाओ, क्या लाखों लोगों को रोजगार दे सकते हो? RCM आपको एक पावर देता है सर। आज आप ज्वाइन होते हो ना, कल आप लाखों लोगों को रोजगार दे सकते हो। आज आप ज्वाइन हो रहे हो ना, कल आप लाखों लोगों को रोल मॉडल बना सकते हो सर। ये दुनिया का पहला ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, पहला ऐसा सिस्टम है, पहला ऐसा तरीका है जहां आपके पास ऑप्शन है, कुछ भी किया जा सकता है सर। मैं आपके सामने बैठा हूं सर, 2500 रुपए की मामूली सी नौकरी करने वाला लड़का सर, आज RCM में महीने के 10 लाख रुपए कमा रहा हूं सर। आज मेरे को अगर मार्केट में 10 लाख कम, वो कमाने हो तो लगाने कितने पड़ेंगे मनोज जी?
लाखों रुपए सर,
लाखों नहीं करोड़ों सर, करोड़ों करोड़ों लगाने के बाद भी 20 करोड़ रुपए लगा दूं मान लो, फिर भी गारंटी है क्या 10 लाख आएंगे सर?
करोड़ों लगा, बिल्कुल। नो।
कोई गारंटी नहीं है 20 करोड़ लगाने के बाद भी सर। अच्छा, 20 करोड़ लगाने के बाद भी दुकान पे जाना पड़ेगा, स्टाफ मेंटेन करना पड़ेगा, इन्वेंट्री मैनेज करनी पड़ेगी, गवर्नमेंट के सारे टैक्स के लफड़े मेंटेन करने पड़ेंगे, उसके बाद भी गारंटी नहीं है सर। कंपटीशन होगा, पड़ोसी को बचा के काम करना होगा। और RCM BUSINESS में सर लगाया क्या है? Zero sir. इन्वेस्टमेंट क्या है? जीरो। मैं आपके सामने बैठा हूं, ये कपड़ा मेरा इन्वेस्टमेंट है, ये मेरा शोरूम है सर, और जो मैं बोल रहा हूं ये मार्केटिंग का तरीका है सर।
दो ही काम कर रहा हूं सर, बात करना और कपड़ा पहनना सर, बाईस सालों में सर। और मेरे परिवार में करोड़ों रुपए दे चुका है, आपको भी दे सकता है सर। कुछ नहीं करना सर, केवल सिस्टम में रहो, अपलाइन के सानिध्य में रहो। हाँ, अपने को कुछ नहीं आता, कई बार क्या लगता है मेरे को कुछ आता ही नहीं, मैं तो गांव का हूं, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूं, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं दुकान को छोड़, आपको कुछ नहीं करना। एक घंटा RCM को दीजिए ना भाई, एक घंटा दीजिए। मैंने पार्ट टाइम शुरू किया सर, एक घंटा RCM को दिया, और जब मेरे को सात हजार रुपए की इनकम आने लग गई तब मैंने ढाई हजार की नौकरी को छोड़ा सर, पार्ट टाइम शुरू किया। आज RCM लाखों रुपए की सर, बोलना आसान है मनोज सर, दस लाख रुपए महीने का आना बहुत बड़ी अमाउंट है सर। मेरा जो बड़ा भाई है आज महीने के बत्तीस लाख रुपए कमाता है सर, एक महीने का सर। सर बोलना बहुत आसान है राजकुमार सर, बत्तीस लाख रुपए बहुत ज्यादा होते हैं सर, रियल में बहुत ज्यादा होते हैं सर। मेरा खुद का भाई है, उसके पास बैठता हूं ना, ऐसे रोंगटे खड़े होते हैं सर, ऊर्जा निकलती है, पैसे में पावर होती है सर, पैसे में ऊर्जा होती है। और बुरा मत मानना, RCM करना नहीं करना आपकी लाइफ है, आपका डिसीजन है। आज आप चेक करना सर, हमारे परिवारों में नब्बे परसेंट जो लड़ाई झगड़ा होता है उसके पीछे एक ही कारण है, कौन सा सर? पैसा। माँ बाप से बच्चा अलग हो जाता है, भाई भाई से अलग हो जाता है, पति पत्नी में लड़ाई होता है।
पैसा।
नब्बे परसेंट लड़ाई झगड़े का कारण क्या है? पैसा। और RCM BUSINESS में पैसे की बारिश हो सकती है सर। अब थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चर्चा और करने वाला हूं सर। देखिए, दुनिया का सारे उद्योग धंधे, सारी नौकरी, सारे व्यापार केवल एक ही चीज के लिए चलते हैं भाई, एक ही चीज के लिए। अगर वो चीज नहीं होना तो सारी चीजें बंद हो जाए, और उस चीज का नाम है प्रॉफिट। क्या नाम है Manoj sir? Profit sir, profit का नाम है Profit sir.
Profit profit.
अगर नौकरी में प्रॉफिट नहीं हो तो कोई जाएगा?
नो.
दुकान में प्रॉफिट नहीं हो तो कोई जाएगा?
नो.
व्यापार में प्रॉफिट नहीं हो तो कोई करेगा?
नो.
इसका मतलब दुनिया के सारे ताम झाम केवल पैसे पे चलते हैं, प्रॉफिट पे चलते हैं। नंबर वन पहली बात सर, हम जिस बिजनेस में है ना, ये भी प्रॉफिट पे चलता है। आपकी टीम में अगर लोगों को पैसा नहीं आएगा तो लोग काम करेंगे या छोड़ेंगे सर? डेफिनेटली छोड़ेंगे सर। इसका मतलब क्या है, हम जोड़ने के बिजनेस में नहीं है, बुरा मत मानना सर। ना ये बिजनेस आपकी अपलाइन का है, ना बिजनेस ये आपकी डाउनलाइन का है सर। ये बिजनेस प्योरली आपका है सर, आपकी ड्रीम का है सर। अगर आप बड़े आदमी बनना चाहते हो ना, तो इस बिजनेस में फार्म भरने का बिजनेस नहीं है, माल बेचने का बिजनेस नहीं है, ये बिजनेस प्योरली लोगों को पैसा कमाना सिखाने का है sir. We built people, people will build our future. हम लोगों का निर्माण करते हैं, लोग हमारे बिजनेस का निर्माण करते हैं सर। मेरे को लाखों रुपए क्यों आ रहे हैं सर? क्योंकि हर हर महीने लगभग चार करोड़ रुपए मेरी टीम में बंटते हैं सर। चार करोड़ रुपए हर महीने लोगों को जाते हैं, तब मेरे को दस लाख रुपए की इनकम आती है sir. We built people, people will build our future. तो RCM BUSINESS में क्या है, प्रॉफिट से चलेगा सर। अच्छा, प्रॉफिट कहां से आएगा? प्रॉफिट आएगा टर्नओवर से सर। टर्नओवर कहां से आएगा? टर्नओवर आएगा टीम से सर। अच्छा, टीम कहां से आएगी? टीम बनाएगा लीडर सर। और लीडर कहां से आएगा? लीडर पैदा नहीं होते सर, पैदा केवल बच्चा होता है। लीडर बनाए जाते हैं, लीडर तैयार किए जाते हैं, लीडर जनरेट किए जाते हैं सर, लीडरों का निर्माण किया जाता है। बुरा मत मानना। क्या आपने कभी सुना कि आपके घर में बधाई हो डॉक्टर पैदा हुआ है, हेलो बधाई हो आपके घर में टीचर पैदा हुआ है। नहीं सर, बच्चा पैदा होता है ट्रेनिंगों से, मीटिंगों से लीडर बनता है सर, ट्रेनिंगों से, मीटिंग से डॉक्टर बनता है सर। एक डॉक्टर आठ घंटे रोज पढ़ाई करता है, रोज, और चार पांच साल करता है, उसके बाद एग्जाम देता है, तब वो प्रोफेशनल डॉक्टर बनता है। एक इंजीनियर इंजीनियरिंग करता है, आठ घंटे रोज काम करता है, फिर वो एग्जाम देता है, फिर वो प्रोफेशनल इंजीनियर बनता है। और हम RCM में क्या उम्मीद करते हैं सर? बिना ट्रेनिंग, बिना मीटिंग के हम करोड़पति बन जाएंगे। मुझे माफ करना सर, बिना सीखे हुए जब साइकिल नहीं चल सकती तो आपको क्या लगता है RCM चलेगा? बिल्कुल नहीं चलेगा सर। इसीलिए सीखना पड़ेगा, खुद भी और अपनी टीम के लोगों को भी। अब दो तरीके हैं सीखने के भी, दो तरीके हैं सर। पहला तरीका है खुद सीख लो, ट्रेंड हो जाओ, फिर अपनी टीम को ट्रेनिंग दो, ये भारी काम है। दूसरा काम क्या है, जहां पे ट्रेनिंग हो रही है, जहां पे सेमिनार हो रहे हैं, वहां लोगों को उठा उठा के डालते जाओ, लोग उसमें डलते जाएंगे, ट्रेंड होते जाएंगे, लीडर बनते जाएंगे, लीडर टीम बनाएंगे, टीम से टर्नओवर होगा और टर्नओवर अपने को पैसा देगा, टर्नओवर बढ़ेगा, टर्नओवर से ही पैसा आएगा, टर्नओवर से ही पिन आएगी, टर्नओवर से ही कार आएगा, टर्नओवर से सम्मान आएगा, टर्नओवर से ही सिक्योरिटी मिलेगी सर। इसका मतलब क्या है, हमें सारी ऊर्जा किस पे लगानी चाहिए? सेमिनारों पे लगानी चाहिए, मीटिंगों पे लगानी चाहिए, बड़ी इवेंट पे लगाना चाहिए। बड़ा स्विच कहां ऑन होगा? बड़ी इवेंट में ऑन होगा सर। इसीलिए बड़ी जगह की प्लानिंग करिए। ये सुनील कुमार कौन है सर, बार बार एंटराइज क्यों कर रहा है भाई? लास्ट में सवाल जवाब करेंगे तब कर लेना सर। इसीलिए बड़े इवेंटों को फोकस करिए। अब RCM में जो काम करते हैं मनोज सर, वो दो तरह के लोग हैं सर। एक RCM में खर्चा करते हैं, एक RCM में इन्वेस्टमेंट करते हैं। खर्चा करने वाले कामयाब नहीं होंगे, इन्वेस्टमेंट करने वाले कामयाब होंगे। खर्चा क्या है? खर्चा है सर, फिल्म दिखा दो टीम को। खर्चा क्या है सर? खर्चा है सर उनको बिठा के भीलवाड़ा ले जाओ, बस का कार का पैसा डाल दो, ये सब खर्चे हैं सर। होटल में खाना खिला दो, खर्चा है सर। इन्वेस्टमेंट क्या है? दो ही चीजों पे है सर, पहला टूल्स पे और दूसरा सेमिनार्स पे सर। बड़ा आदमी कौन बनेगा? जो सेमिनार को फोकस करेगा या टूल्स को फोकस करेगा? सेमिनार और टूल्स सर। मेरा इक्कीस हजार का चेक आया था ना, तो मैंने बीस हजार रुपए की बस बुक की थी सर भीलवाड़ा ले जाने के लिए लोगों को। मैंने कहा सर आना जाना मेरा, बाकी खर्चा आपका सर। तो घर पे मेरे को पापा ने डांटा कि बेवकूफ पागल है तू, तेरा भाई तो पैसा कमा रहा है, तेरे को इक्कीस हजार का चेक आया, बीस हजार की बस बुक कर ली, पागल है, बेवकूफ है। मैंने कहा पापा मेरे को एक बार करने दो, और मैं बावन लोगों को भीलवाड़ा लेके गया सर। बावन लोगों ने फैक्ट्री देखी, कंपनी देखी, मालिक से मिले, वापस आए। वापस आके उन्होंने जबरदस्त काम किया। अगले महीने का चेक आया बयालीस हजार का। पापा ने कहा बेटा ठीक है तू बच गया, वरना तेरा सब लग जाता। अगले महीने मैंने दो बस बुक की सर। भीलवाड़ा में प्रोग्राम था, दो बसों को भर के भीलवाड़ा लेके गया, एक सौ चार लोगों को। पापा ने फिर डांटा। वापस आए, एक सौ चार लोग आके जबरदस्त काम किया, मेरा चेक आया बहत्तर हजार रुपए का। पापा ने कहा फिर बच गया, अब उल्टा पुल्टा काम मत करना। मैंने तुरंत रॉयल्टी टेक्निकल को बुलाया, मैंने कहा सर मेरे पास एक कामयाबी का फार्मूला आ गया। कहते बताओ। मैंने कहा या तो पांच पांच फीट का गड्ढा पांच सौ जगह खोदो, या फिर पांच सौ फीट का गड्ढा एक ही जगह खोदो। उन्होंने कहा क्या मतलब है? तो मैंने कहा इक्कीस हजार का चेक आया था, बीस हजार इन्वेस्ट किया, आज मेरे को ये मिला।
बयालीस हजार आया, चालीस हजार का इन्वेस्टमेंट किया, बहत्तर हजार आया। गंगानगर में एक बड़ा प्रोग्राम करते हैं, माहौल का बिजनेस है, माहौल में लोग आएंगे तो बड़ा होगा। और गंगानगर में एक बड़ा प्रोग्राम किया, हर रॉयल्टी टेक्निकल अचीवर ने जो उस महीने का चेक आया सारा इन्वेस्टमेंट किया, टिकटें बेची, बारह हजार लोग इकट्ठे किए गंगानगर में। और सर छियासठ या पैंसठ नई रॉयल्टियां निकली, बाईस नई टेक्निकल निकले और बहत्तर हजार का चेक डायरेक्ट चला गया सर दो लाख दस हजार पे। मैं सिंपल फार्मूला बताना चाहता हूं, उसके बाद कभी मेरी लाखों रुपए से नीचे इनकम नहीं आई। मैं पर्ल से डायरेक्ट रूबी बना था सर, उसके बाद कभी मेरी नीचे इनकम ही नहीं है लाखों रुपए से सर। सर मैं आपको भी बताना चाहता हूं, धीरे धीरे मत करिए, नेटवर्क मार्केटिंग फास्ट करने का बिजनेस है सर, तेजी से करने का बिजनेस है। धीरे धीरे करोगे जोर ज्यादा लगेगा, ऊर्जा ज्यादा लगेगी, टाइम ज्यादा लगेगा, समय ज्यादा लगेगा, पैसा ज्यादा लगेगा, टीम धीरे धीरे बनेगी सर। इसलिए पूरी ऊर्जा लगाइए, पूरी ताकत लगाइए और बड़े प्रोग्रामों में अपनी टीम की बड़ी संख्या बिठाइए सर। सेमिनार की तैयारी करना सर पहला काम है सर। इन्वेस्टमेंट कहाँ है, मैं दो चीज बता रहा था, एक खर्चा एक इन्वेस्टमेंट। ये इन्वेस्टमेंट है जो मैं बता रहा हूं। अब एक सेमिनार हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल कहीं भी हो रहा है, मान लो मान लो एक सेमिनार हो रहा है सुजानगढ़ में, मेरा सेमिनार है नौ तारीख को सुजानगढ़ में, सत्रह तारीख को गंगानगर में। अब वहां पे दो रॉयल्टी अचीवर जाएंगे, एक रॉयल्टी अचीवर सिंगल जा रहा है, कोट पैंट टाई पहन के, हाथ में बड़ी डायरी और पेन लेके आगे वाली चेयर पे बैठता है, सारी बातें नोट कर रहा है। दूसरा रॉयल्टी अचीवर जा रहा है, दस नए लोगों को लेके गया सर, डेढ़ सौ रुपए की टिकट है, दस लोगों को लेके गया तो पंद्रह सौ रुपए लगे मनोज सर। अच्छा, गेट पे जाके बोला, गेट पे जाके बोला कि तीन घंटे की फिल्म है देखना, आप मेरे दोस्त हो इसलिए आपकी टिकट मैं ले रहा हूं, ये डेढ़ सौ रुपए आप उनके सामने टिकट ले, उनके हाथ पे बंद उनको बिठाओ, तीन घंटे की फिल्म है अंदर बैठ के देखना, बढ़िया नहीं लगे तो बाहर आके मेरे को मत दे देना, और बढ़िया लगे तो बाहर आके मेरे को डेढ़ सौ रुपए दे देना।
जी सर, जी।
तीन घंटे की फिल्म देखी, बाहर आके दस के दस लोग पैसा दे देंगे सर? बिल्कुल नहीं देंगे, हिंदुस्तान है सर। तीन लोग आके बोलेंगे यार पर्स ही घर पे भूला है, हमें तो अच्छा नहीं लगा, हालांकि अच्छा लगा, लेकिन तीन लोग बोलेंगे हमें तो अच्छा नहीं लगा, चले जाएंगे। एक आदमी बोलेगा यार प्रोग्राम तो अच्छा था पर आज पर्स नहीं लाया, कल दे दूंगा, और वो कल भी नहीं देगा सर। दस में से चार लोगों ने पैसे नहीं दिए, छह लोगों ने पैसे दे दिए, चार लोगों ने पैसे नहीं दिए तो छह सौ रुपए घर से लग गए सर। लेकिन छह लोगों ने पैसे दे दिए, उन्होंने RCM को ज्वाइन भी किया, और उनमें से सर पांच लोगों ने डायमंड क्लब से RCM को ज्वाइन किया, तो पंद्रह हजार का बिजनेस आया सर। एक आदमी ने चार हजार से ज्वाइन किया तो पंद्रह और चार उन्नीस हजार का बिजनेस आया, दस परसेंट आपको मिला तो वापस कितना मिला, उन्नीस हजार का दस परसेंट उन्नीस सौ रुपए सर। लगाए कितने थे सर? पंद्रह सौ, जिसमें से बाकी वापस आ गए, छह सौ नहीं आए, उन्नीस सौ का चेक वापस मिला। ये रियल इन्वेस्टमेंट है सर। सेमिनार में लोगों को बिठाना, आपके अपने जानकार लोगों को आप कितना ही बताओ। अच्छा मैं आज मेरे गांव लिखने वाले में जाके मीटिंग दूंगा, क्या मुझे सुनने लोग आएंगे सर? बिल्कुल नहीं आएंगे सर। लोग कहेंगे अच्छा आज पैसा आने लगे तू हमें ट्रेनिंग देने लग गया, कल तक तो कच्ची पहन के हमारे साथ घूमता था, तेरे बाप को जानते हैं, तेरे दादा को जानते हैं, तेरे को खुद को जानते हैं, तू क्या ट्रेनिंग दे रहा है हमें? सर लोकल की मिट्टी रोजी रोटी देती है, बाहर की मिट्टी किस्मत देती है। ध्यान से सुनना, अपने जानकारों को अगर बिजनेस में शामिल करना चाहते हो ना तो उनको सेमिनारों में डालना शुरू करो, ये रियल इन्वेस्टमेंट है। अच्छा, सेमिनार में एक आदमी गया, उसका स्विच ऑन हो गया, उसने काम करना शुरू किया और वो कल कितना बिजनेस देगा इसकी कोई गारंटी नहीं है सर, कितना देगा सर। किसी एक व्यक्ति ने, किसी एक व्यक्ति रवि शर्मा को ज्वाइन करवाया होगा सर, उसके पापा को सर, और आज रवि शर्मा जिस व्यक्ति ने उसकी अपलाइन ने उसे ज्वाइन करवाया था, एक महीने का सौ करोड़ का टर्नओवर दे रहा है सर। एक आदमी सौ करोड़ का टर्नओवर। किसी व्यक्ति ने राजा राम जी को ज्वाइन करवाया होगा, आज राजा राम जी एक महीने का किसी को करोड़ों रुपए का टर्नओवर दे रहा है। एक व्यक्ति ने, किसी ने सुरेंद्र वत्स को ज्वाइन करवाया था सर, आज सुरेंद्र वत्स एक आदमी करोड़ों रुपए का टर्नओवर दे रहा है। किसी एक आदमी ने, पृथ्वीराज सहारन जी ने मिस्टर जयनारायण KUKNA अपने साला को ज्वाइन करवाया, एक आदमी को, और आज जयनारायण KUKNA करोड़ों रुपए का टर्नओवर दे रहा है सर। सर एक आदमी एक आदमी नहीं है सर, एक बड़ी इंडस्ट्री है सर। अपने जितने भी जानकार लोग होते हैं ना, उनको खुद प्लान कम बताओ, उनको सेमिनारों में डालो सर, भट्टी में डालो, वहां पे कुंदन बन जाएगा, थर्ड पार्टी अप्रोच काम करेगी सर, और वहां से रिजल्ट आएगा सर। यही काम करना है। और अभी एनिवर्सरी प्रोग्राम हुआ सर, मैं कुछ लोगों को धन्यवाद जरूर देना चाहूंगा। मुझे गर्व है कि मैं ऐसी टीम को लीड करता हूं सर। इस बार की एनिवर्सरी सुपर डुपर जबरदस्त हुई है। जो लोग गए थे ना, उन लोगों ने बोला आज तक के इतिहास की सबसे शानदार एनिवर्सरी हुई है। तो सबसे पहले तो एक बार ताली उन लोगों के लिए बजाइए जो अचीवर बन के गए थे सर, जोरदार वाली ताली बजाइए सर। जो अचीवर थे हमारी टीम के सर, उनको बहुत बहुत बधाई। उनके लिए बजाइए जो डायमंड क्लब करके गए थे सर, उनको बहुत बहुत बधाई। उनके लिए बजाइए जो स्टेज पे किसी भी रूप में गए थे सर, उनको बहुत बहुत बधाई। और सबसे ज्यादा बधाई जयनारायण सर को ताली बजाइए सर, आज तक के इतिहास का सबसे जबरदस्त में जय सर का इस बार की एनिवर्सरी में रहा सर। किसी भी आदमी के गले में दो फूल मालाएं थी तो सबके दो थी, किसी के चार पांच आठ दस नहीं था। और जो ट्रॉफियां एक घंटे में दी जाने वाली थी, मात्र वो बीस मिनट में दिलवाई सर। ताली जोरदार वाली बजाई आपकी पूरी टीम के लिए सर, क्या शानदार मैनेजमेंट किया। और इस बार मैनेजमेंट में हमने कुछ लोगों को रखा था, उन लोगों ने क्या शानदार काम किया सर। मैं उनका नाम जरूर लेना चाहूंगा। आज की मीटिंग में स्पेशल इसीलिए आया हूं कि उन टाइगर लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने नेशनल प्रोग्राम में ले जाके जिम्मेवारी दी है सर, और जिम्मेवारी लेके काम किया सर। उनमें हमारे बीच में रंजीत जी होंगे बिहार वाले सर, उनके लिए ताली बजाएं, शानदार उन्होंने जिम्मेवारी दी सर, स्टेज के पास काम किया। राजेंद्र यादव जी सुबह सात बजे से लेकर शाम के सात बजे तक फर्स्ट ग्रेड के अधिकारी होते हुए उन्होंने जिम्मेवारी के साथ काम किया सर। रूपराम रेवाड़िया जी, अखिलेश कुमार जी, महेश कुमार जी, भरत बहादुर चंद जी, बजरंग जी जाट साहब, शीशपाल जी, हर भगवान जी, विकास कुमार जी, आकाश प्रजापति जी, विनय प्रजापति जी, संजेश कुमार डाबड़ा जी, नरेंद्र जी रुद्रपुर वाले, रजत यादव, इन लोगों को मैंने वहां देखा था जिम्मेवारी लेते हुए सर। एक नेशनल प्रोग्राम में जिम्मेवारी लेके काम किया। हमें गर्व है कि हम हिंदुस्तान के मजबूत, हमें और लोगों की जरूरत होती तो हमारे पास और लोग थे, लेकिन इन तमाम लोगों के लिए ताली एक बार जोरदार वाली बजाएं। क्या जबरदस्त काम किया है सर। और सर पूरी कोर टीम में जो हमने जिम्मेवारी लगाई थी उनमें पता है सबसे बेहतर स्टेज परफॉर्मेंस किसकी रही है? एक नंबर पे हमने कोर की मीटिंग की, टीसीजी के ये शब्द थे। इस सबसे पावरफुल जो माहौल एनिवर्सरी में बनाया वो जय सर ने बनाया था, उनके लिए ताली जोरदार वाली बजाएं। रॉयल्टी अचीवरों का गजब सम्मान किया।
यस,
हमें गर्व है कि हमारी टीम ऐसे फायर लीडर है सर जो भविष्य में हिंदुस्तान की दिशा और दशा को निर्धारित करेंगे सर। तो सर अपने पास में मौका है सर, अपने पास में अवसर है सर जिंदगी में कुछ बड़ा करने का। आपकी टीम में जितने लोग हैं ना सर, वो इतने जबरदस्त लोग हैं सर कि वो आने वाले समय में सारे नेशनल लीडर बनेंगे। मुझे गर्व है हिंदुस्तान के हम मजबूत लोगों के साथ काम कर रहे हैं। पर एक निवेदन है सर आप लोगों से सर, आप जिस लेवल पे हो ना उस लेवल से बड़ी जिम्मेवारी लेना शुरू कर दीजिए। कामयाबी, पैसा, रुतबा, मान सम्मान जिम्मेवार लोगों के आजू बाजू घूमता है सर, मुझे माफ करना सर। इसीलिए कुछ लोग है ना जिम्मेवारी और बढ़िया कर सकते थे एनिवर्सरी में, और लोगों को भी ला सकते थे, लेकिन कुछ लोगों ने बहुत कम तैयारी की, कुछ लोगों ने आउटस्टैंडिंग तैयारी की। लगभग 90% लोगों ने ऐतिहासिक तैयारी की इस बार सर। इस बार मेरे और जय सर के हेड पे अगर एनिवर्सरी में देखोगे ना तो लगभग लगभग 35 से 40% गैदरिंग हम दो टीमों की थी सर। ये हमारे लिए गर्व की बात है सर। हमने दूसरे कोर लीडर्स की टिकट भी खरीद के अपनी टीम में दी। इसका मतलब क्या है सर, हमारी टीम ग्रोथ के साथ बढ़ रही है, हमारी टीम लीडरशिप के साथ बढ़ रही है। और मुझे तो लगता है भविष्य में जब ऊपर से टीसी छाबड़ा जी जब चेक करेंगे पूरे हिंदुस्तान में प्लेन से निकलेंगे ना तो नीचे लाल निशान दिखाई देंगे मनोज सर और मुकेश कोठारी उंगली करके बताएंगे जो लाल निशान दिखाई दे रहे हैं ना, ये mahaveersaharan सर की टीम है। यहाँ पे लीडर्स का जन्म होता है, ये लीडर्स का रुतबा है। तो सर मैं तमाम लोगों को ये धन्यवाद देना चाहता हूं, गर्व महसूस करता हूं। ये दो किताबें आज मैं प्रमोट करना चाहता हूं आपके सामने, इनको आपने जरूर पढ़ना है सर। अच्छा, एक बार हैंड राइज करके बताइए कितने लोग RCM में नेशनल लीडर बनना चाहते हैं, रोल मॉडल बनना चाहते हैं लोगों का। हैंड राइज करके बताइए ताकि मुझे पता चले कि मैं टाइगर लोगों से बातचीत कर रहा हूं। हमारे बीच में 900 लोग हैं सर, 300 लोगों के हैंड राइज हो जाएंगे तब आगे चलेंगे सर। लीडर टारगेट सेट करता है, फिर टारगेट को हिट करता है सर। तो हमें पता चलना चाहिए कि हमारे लीडरशिप में टेक्निकल चीजें भी बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है सर। 900 लोग हमारे बीच में है और मुझे लगता है 300 लोगों का हैंड राइज होगा तो मुझे लगेगा कि मैं लीडर से बातचीत कर रहा हूं और ये बिच्छुओं की फौज है जो हिंदुस्तान में आने वाले समय में धूम मचाएंगे। मनोज सर 300 लोग हो जाए तो बता देना सर कि 300 लोग हो गए हैं।
बहुत जल्दी होने वाले हैं सर.
मैं भी वही देख रहा हूं सर, 300 लोग हो जाए तो हम right track पे काम कर रहे हैं सर।
Yes yes sir, okay, 300 plus.
क्या बात है, ताली जोरदार वाली बजाएं सर, जोरदार वाली बजाएं, जबरदस्त लीडरशिप है सर, क्या बात है। एक बार सबके हैंड डाउन करिए सर, एक बार सबके हैंड डाउन करिए सर।
अब अब अभी मत करिए सर, प्लीज प्लीज अभी मत करिए। वक्त निकलने के बाद किया गया काम काम नहीं होता है सर, वो फिर बोझ बन जाता है। अभी मत करिए प्लीज प्लीज अभी मत करिए। ओके सर ओके, एक बार सब हैंड डाउन कर लीजिए। अब एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं, ध्यान से स्क्रीन को देखिए सर। अगर आप RCM में बड़े लेवल पे जाना चाहते हो ना, एक नियम बनाइए सर, एक नियम बनाना है। आज डायरी में लिखना है मनोज सर, डायरी में पहला शब्द लिखना है कि मैं एक बिजनेसमैन हूं। लिखिए डायरी में सर, जितने लोगों तक मेरी आवाज पहुंच रही है ना, एक शब्द लिखिए, मैं एक बिजनेसमैन हूं। एक शब्द लिखिए, मैं एक बिजनेसमैन हूं। चाहे आप वुमेन है या मैन है, आप बिजनेसमैन है सारे लोग मेरी नजर में। मैं एक बिजनेसमैन हूं। अब अपने आप से एक सवाल करना, बिजनेसमैन होता कौन है? बिजनेसमैन वो होता है जो ज्यादा खरीदता है, ज्यादा बेचता है। बिजनेसमैन वो होता है जो टर्नओवर ज्यादा करता है। बिजनेसमैन वो होता है जो प्रॉपर्टी बनाता है। बिजनेसमैन वो होता है जो नई लीडरशिप तैयार करता है। बिजनेसमैन वो होता है जो लोगों का रोल मॉडल होता है, लोग ऐसा बनना चाहते हैं। बिजनेसमैन वो होता है जो अपनी आदतों में, अपने व्यवहार में, अपने कामों में रोज बदलाव करता है। रोज, मैं ये नहीं कह रहा हूं सौ परसेंट बदलिए, पर सौ कामों में एक परसेंट तो बदलाव आ सकता है ना सर। सौ कामों में एक परसेंट रोज बदलिए। अपनी रोज एजुकेशन बढ़ाइए, स्किल बढ़ाइए, नॉलेज बढ़ाइए, क्षमता बढ़ाइए, योग्यता बढ़ाइए। आपसे टीम नहीं बढ़ रही है, चिंता मत करिए सर, लोग आएंगे सर, लाइन लगा के आएंगे। जितनी जरूरत आपको RCM में है ना सर, उससे ज्यादा जरूरत वाले लोग हिंदुस्तान में हैं सर। और अभी आपका बिजनेस कम चल रहा है ना, टर्नओवर कम आ रहा है, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए सर, बिल्कुल भी मत लीजिए सर। आज जितनी गलतियां कर सकते हो कर लीजिए सर। छोटे बिजनेस में जितनी गलतियां करोगे ना, नुकसान छोटा होगा। अगर आपका बिजनेस अभी है मान लो पांच लाख का, सात लाख का, तीन लाख का, दस लाख का, और आप एक गलती करते हो उससे दो लाख का बिजनेस खराब होता है, कोई बात नहीं, आप सीख लीजिए सारी गलती करके। लेकिन जिस दिन बिजनेस आपका सौ करोड़ का होगा, उस दिन अगर एक गलती होगी ना भाई, तो उस दिन बीस करोड़ का नुकसान होगा भाई, हजारों लाखों लोगों की बर्बादी के कारण बनोगे। इसीलिए आज ही सीख लीजिए सर। अच्छा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं पता है, अपलाइन का मिस यूज करते हैं सर। नेटवर्क मार्केटिंग में अपलाइन के तीन यूज होते हैं सर, अपलाइन के तीन यूज होते हैं, लिखिए सर। पहला, अपलाइन का सही यूज, दूसरा अपलाइन का नो यूज, और तीसरा अपलाइन का मिस यूज। अपलाइन का सही यूज क्या है? अपलाइन से नॉलेज लीजिए, ज्ञान लीजिए, जानकारी लीजिए और हाथ पैर अपने फील्ड में लगाइए, ये सही है सर। ये जो करेगा वो RCM में टॉप लेवल पे जाएगा, पहला। दूसरा है सर अपलाइन का नो यूज। कई लोगों को क्या लगता है, मैं सब कुछ जानता हूं, मुझे अपलाइन की जरूरत ही नहीं है, मैं अपने आप कर लूंगा। बिल्कुल आप कर लोगे सर, बिल्कुल कर लोगे, लेकिन जो कामयाबी आपको पांच साल में मिलने वाली है ना, बिना अपलाइन वो कामयाबी आपको दस से बीस साल के बाद मिलेगी। और सर थोड़ा सोचना सर, आप अगर ये कह रहे हो मुझे अपलाइन की जरूरत नहीं, तो कल को आपके नीचे भी तो लाखों लोग होंगे भाई।
हेलो, जिंदगी में आपको बिजनेस वॉल्यूम तो कोई दे सकता है, लेकिन प्रमोशन आपका आपकी केवल अपलाइन कर सकती है सर। इसीलिए दूसरा सर, जो लोग ये कहते हैं ना मुझे अपलाइन की जरूरत नहीं, मुझे माफ करना सर, अपलाइन की जरूरत आज भी है, कल भी है, हमेशा रहेगी सर। और तीसरा सर, अपलाइन का मिसयूज। मिसयूज क्या है? वो कहते हैं सर आ जाना मेरे घर की तरफ, गाड़ी लेके आ जाना, मेरे को घर से ले लेना, मैं साथ चलूंगा, फिर आप मीटिंग दे देना और वापस आते हुए घर मुझे छोड़ के चले जाना। तो सर फिर आप क्या कर रहे हो सर? सर अपलाइन ही आपको उठा के लेके जा रही है, अपलाइन ही सेमिनार ले रही है, प्लान कर रही है, अपलाइन ही घर पे छोड़ के जा रही है, तो आप क्या कर रहे हो प्रभु? सर लीडर बनिए, फॉलोअर मत बनिए सर, लीडर बनिए, लीडर। ये लीडरशिप का बिजनेस है दोस्त, फॉलोअर का बिजनेस नहीं है। इसीलिए लीडर बनिए, अपने आप से प्लान दीजिए, अपने आप से सेलिब्रेशन कीजिए, अपने आप से ट्रेनिंग दीजिए, अपने बिजनेस के मालिक खुद बन जाइए सर, सारी जिम्मेवारी खुद लीजिए सर। और सारी जिम्मेवारी खुद लोगे ना तब आपको पता चलेगा सर। और एक राज की बात बताता हूं मनोज सर, मुझे नहीं पता बतानी चाहिए कि नहीं बतानी चाहिए, इस बिजनेस में आपकी अपलाइन ज्यादा एक्टिव नहीं होनी चाहिए सर। कुछ लोग कहते हैं ना मेरी अपलाइन मदद नहीं कर रही, उनको पता ही नहीं है वो भाग्यशाली लोग हैं जो नेशनल लीडर बन सकते हैं। पहली चीज, ज्यादा एक्टिव नहीं होनी चाहिए सर। आप ज्यादा एक्टिव होंगे तो फायदा आपको होगा सर, रोल मॉडल आप बनोगे, लोगों के रोल मॉडल आप बनने चाहिए पहला। और दूसरा, बहुत सारे लोग कहते हैं सर मैं बिजनेस तो कर लूं पर मेरे पास पैसा नहीं है। राज की बात बता रहा हूं सर, अगर ग्रोथ करनी है तो कर्जे में रहिए सर, कर्जे में रहिए। कर्जा आप में ईगो नहीं आने देगा, कर्जा सीखने के लिए तैयार करेगा। कर्जे का इन द सेंस क्या है, बैंक में जिसके पैसा बच रहा है ना, सत्तर हजार का चेक आया, बीस हजार खर्चा हो गया, पचास हजार अगर हर महीने बच रहा है तो उसमें ईगो आएगा, उसके हित टकराएंगे। इसीलिए सर जब पैसा आए ना, गोल्ड खरीद लीजिए, गाड़ी खरीद लीजिए, मोबाइल खरीद लीजिए, लैपटॉप खरीद लीजिए, प्लाट खरीद लीजिए, कर्जे में रहिए ग्रोथ करनी है तो। और सर रोजाना तीस मिनट अपने आप को अपडेट करिए रोज सर, रोज। पेड़ पौधे रोज बढ़ते हैं, नाखून रोज बढ़ते हैं, बाल रोज बढ़ते हैं, तो आपकी लीडरशिप रोज बढ़नी चाहिए सर। मार्केट में मोबाइल अपडेट बिकता है, लैपटॉप अपडेट बिकता है, तो आप अपने आप को पुराना क्यों करते हो? अपडेट करिए ना सर, अपने को रोज अपने आप को अपडेट करिए सर, अपडेट करिए रोज सर। ये एक बुक आती है सर, क्या नाम है sir?
Network marketing.
Network marketing में ज्यादा धन कमाने के दो सौ एक आसान तरीके, रोकड़ा कमाने का सर। सर बुरा मत मानना, समाज सेवा ठीक है सर, ब्लड डोनेशन ठीक है, पेड़ पौधे लगाना ठीक है, सारे काम ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा जरूरत पता है क्या है? रोकड़े की है सर, रोकड़े की सर। सर पापा सर्दी मरे और बेटा कंबल बांटे, चलेगा क्या सर?
सर रोकड़ा, ये बुक जरूर पढ़िए सर, इसमें वो सारे तरीके बताए गए हैं, टीम कैसे डेवलप की जाती है, नेटवर्क कैसे बनाया जाता है, लीडर कैसे तैयार किए जाते हैं, और लीडर टीम बनाएंगे, टीम टर्नओवर जनरेट करेगी और टर्नओवर आपको पैसा देगा सर। पहली ये बुक जरूर पढ़िए और दूसरी ये बुक जरूर पढ़िए सर। इस बुक का नाम पता है क्या है? एक अनूठा बिजनेस विशेषज्ञ ब्रीफकेस के साथ। ये पता है किसने लिखी है? ये लिखी है डग विड ने। डग विड कौन था पता है? अमेरिका के राष्ट्रपति का वित्तीय सलाहकार था। अमेरिका के राष्ट्रपति का वित्तीय सलाहकार। किसी व्यक्ति ने उस वित्तीय सलाहकार को एमवे का प्लान दिया। पहली बार उसने जब प्लान सुना, उसने कहा बिना पैसा लगाए आप करोड़ों रुपए कमा सकते हो। कहा? उसने प्लान दिया। प्लान देते ही डग विड को इतना अच्छा लगा, उसने कहा कमाल हो गया। उसने पूरी असेंबली में बताया कि ऐसा एक बिजनेस है जो बिना इन्वेस्टमेंट के भी बहुत पैसा बना सकता है। इसको अमेरिका में मान्यता मिली एमवे बिजनेस को। और बाद में जब इसने लोगों को मोटिवेट करना शुरू किया तो गवर्नमेंट ने कहा आप तो पूरे बिजनेस की बातें करते हो, आपको गवर्नमेंट से निकालेंगे हम। उन्होंने कहा किसी से भी निकाल दो मेरे को। और उन्होंने फिर एमवे पे बहुत सारी बुकें लिखी। और बाद में एमवे ने कहा कि आप ऐसे बुकें लोग बांट नहीं सकते हो, आपको ब्रिट में आना पड़ेगा या हमारा जो दूसरा चैनल एजुकेशन का उसमें आना पड़ेगा। तो उसने कहा मेरे को एमवे नहीं करना, मेरे पास पैसे बहुत है। उसने एक फ्रीलांसर बुक निकाली सर, अमेरिका के राष्ट्रपति का वित्तीय सलाहकार डग विड। ये क्या बोलता है? एक अनोखा बिजनेस विशेषज्ञ केवल ब्रीफकेस के साथ। ये कहता है कोई फैक्ट्री नहीं लगानी, कोई दुकान नहीं खोलनी, कोई ऑफिस नहीं खोलना, एक ब्रीफकेस लो, कोट पेंट लगाओ और प्लान बताने की रफ्तार बढ़ा दो सर। मैं आपके सामने बैठा हूं सर, मेरी कोई फैक्ट्री नहीं है, मेरा कोई बॉस नहीं है, मेरा कोई मालिक नहीं है। इस किताब को पढ़ता हूं सर रोज, और सर जो कमियां है उनको दूर करता हूं सर। दुनिया लात मारेगी तो दर्द होगा, इसलिए खुद के लात खुद मारिए। और सर एक्टिवली काम करिए RCM BUSINESS में। कुछ लोग है ना सर, लब जब लब जब करते हैं मनोज सर, हम्म, जो ट्यूबलाइट ठीक से या तो जले या बुझ जाए, जो लब जब लब जब करती है ना, बच्चा भी बोलेगा पापा इसको बुझा दो ना। तो मैं तमाम लोगों को कहना चाहता हूं सर, अगले पांच साल लब जब लब जब न मत करिए, पूरी ताकत के साथ RCM BUSINESS करिए सर। और ये जो बिजनेस है ना, ये पीढ़ियों को अमीर बनाने का बिजनेस है दोस्त, पीढ़ियों को अमीर बनाने का बिजनेस है। आपके पास मौका है, आपके पास अवसर है, और हिंदुस्तान की सबसे मजबूत लीडरशिप में आप काम करते हो। तो जितनी भी अभी ये सेमिनारें हो रही है ना सर, उनमें जबरदस्त तैयारी करो सर। एक एक सेमिनार में अच्छा जो लीडरशिप पे, रॉयल्टी पे, टेक्निकल पे पैसा आ रहा है ना, बहुत सारे लोग उस पूरे पैसे को बचा लेते हैं कि मेरा है। सर बिजनेस का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट सर, सारा पैसा मत बचाइए सर। मैं तो जब तक रूबी नहीं आया था ना, तब तक सत्तर से अस्सी परसेंट पैसा री इन्वेस्ट करता था सर। मेरी पत्नी मुझे बोलती थी, स्टेज से बोलते हो अस्सी हजार आ रहा है, नब्बे हजार है, मुझे तो कभी पांच हजार नहीं देते हो। मैंने कहा पांच सौ पांच सौ करके पांच महीने ले, कितनी होंगे पच्चीस सौ, या पांचवें महीने एक बार में पच्चीस सौ ले लो।
RCM BUSINESS में जो लोग अपनी स्लैब सेट करते हैं ना, उनकी लाइफ हमेशा अनसेटल्ड रहती है। और RCM BUSINESS में जो डाउनलाइन की स्लैब सेट करता है उसकी लाइफ हमेशा सेटल्ड हो जाती है सर। इसीलिए लाइफ लाइन के लिए काम करो, लाइफ लाइन के लिए ताकत लगाओ, लाइफ लाइन के लिए ऊर्जा लगाओ, लाइफ लाइन में लीडर तैयार करो, लाइफ लाइन में रोल मॉडल तैयार करो। पांच फीट का मकान बनाना है एक मंजिल का, तो पांच फीट की नींव चाहिए। सौ मंजिल का मकान बनाना है ना, तो बीस फीट की नींव चाहिए। लीडर्स क्रिएट करो टीम में सर, बिजनेस वॉल्यूम अपने आप आएगा सर। लीडर्स क्रिएट करो, फोकस करो लीडरशिप को सर, फोकस करो नए स्टेशन को सर, फोकस करो ज्वाइनिंग को सर, फोकस करो कंसी। मेरे को उस बंदे में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। राजकुमार जी जो ये कहे एक लाख रुपए का माल मैं हर महीने बेचता हूं, मेरे को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। हाँ बोलता हूं ठीक है कर कर। हम माल बेचने के धंधे में नहीं है सर, हम माल बेचने वाले लोगों के नेटवर्क बनाने के धंधे में हैं। कोई मुझे ये कहे सर मैं बीस लोगों से डायमंड क्लब करवा रहा हूं, मुझे बहुत अच्छा लगता है सर। इसलिए नेटवर्क बनाइए सर, चेन बनाइए, बिल्ड द नेटवर्क, लीडरशिप तैयार करिए। आपसे मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा सर। कोई बात बुरी लगी तो माफी चाहूंगा सर। एक चीज लास्ट में बताना चाहता हूं, एक पापा की घड़ी गुम गई घर में, सारे लोग ढूंढ रहे हैं, पूरे घर में भाग रहा है, मम्मी इधर भाग रही है, बच्चे उधर भाग रहे हैं, पापा कह रहे हैं जल्दी लाओ। तो एक छोटा सा बच्चा आया, वो कहता पापा पांच सौ रुपए दोगे तो मैं ढूंढ दूंगा। उसने कहा तूने छुपाई होगी? उसने कहा छुपाई नहीं है पर मैं ढूंढ दूंगा। उसने कहा दूंगा, बता कैसे ढूंढेगा? तो उसने कहा सब घर वालों को बुलाओ। सबको बुला लिया, पुराने जमाने की बात है, सारे घर वाले आ गए। उनको कहा पापा इनको यहां बिठा लो, इनको बोलो कोई बोलेगा नहीं, आवाज नहीं करेगा। उसने कहा ठीक है। फिर वो हर कमरे में गया, जाके कान लगाया। अच्छा जब शांत माहौल होगा तो घड़ी की टिक टिक की आवाज आएगी कि नहीं आएगी सर? घड़ी की आवाज आ रही है टिक टिक टिक, बच्चा ढूंढ के लाके दे देता है। पापा ने कहा बेटा कैसे ढूंढा? उसने कहा पापा जिंदगी में अगर कोई विशेष चीज ढूंढनी होती है ना तो शांत होके मनन करिए कि मैं क्या कर रहा हूं, आप उस अचीवमेंट पे चले जाओगे। पानी हिलता रहता है ना, फोटो नहीं दिखती है सर, हिल रहा है ना सर, शांत होने दो पानी को सर, फिर फोटो दिखेगी सर। आज शाम को सोने से पहले आपने एक लाइन लिखी है सर, मैं बिजनेसमैन हूं, अपने आप से सवाल करना कि क्या मैं जो टारगेट सेट किए है मैंने उसके हिसाब से काम कर रहा हूं क्या? क्या मैं बिजनेसमैन की तरह दिखता हूं क्या? क्या बिजनेसमैन की तरह व्यवहार कर रहा हूं क्या? क्या बिजनेसमैन की तरह काम कर रहा हूं क्या? क्या मेरा एक्शन बिजनेसमैन की तरह है क्या? सर एक्शन बनाइए बिजनेसमैन की तरह। और RCM दुनिया का पहला बिजनेस है सर जिसमें ज्यादा सीखने की जरूरत नहीं है सर। सर साबुन से नहाना है सर, सामने वाला खाएगा थोड़ी, क्या ट्रेनिंग दोगे सर? सर चाय से चाय पत्ती कैसे बनती है, ट्रेनिंग की जरूरत ही नहीं। आटे से रोटी कैसे बनती है, ट्रेनिंग की जरूरत ही नहीं। इसीलिए एकदम सिंपल बिजनेस है सर दुनिया का। हाँ एक्शन में रहो और माहौल में रहो सर। कितना भी नुकीला पत्थर हो ना, समुद्र वो नदी के किनारे पड़ा रहेगा, कोई बदलाव नहीं आएगा। उसको उठा के बीच में डाल दो, वो कुछ भी नहीं करेगा, अपने आप गोल हो जाएगा सर। इसीलिए माहौल में रहिए, सेमिनारों में आते रहिए, ड्रेस कोड में रहिए, डायमंड क्लब को फोकस करिए, ज्वाइनिंग को फोकस करिए, और बड़े प्रोग्रामों में जिस तरह से इस बार एनिवर्सरी में जिन लोगों ने जिम्मेवारी ली है वैसी जिम्मेवारी लेके काम करिए सर। हम आपको नेशनल लेवल पे देखना चाहते हैं। बातें मेरे साथ, मेरे पास बहुत सारी है, चार दिन लगातार बुलाओ ना तब भी खत्म नहीं होगी सर, क्योंकि RCM BUSINESS में बाईस साल से यही तो सीखा है और यही तो मेरा काम है सर। गाड़ी में, बस में, ट्रेन में, प्लेन में कहीं भी जाता हूं ना, पांच मिनट इधर उधर की बातचीत करता हूं, छठी मिनट बाद जो स्टार्ट होती है वो RCM की होती है। और यही कामयाबी का फार्मूला है भाई। RCM में बड़े गोल बनाइए और फिर बड़े गोल पे पूरा डट जाइए सर। बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे मिलकर अच्छा लगा। कोई बात बुरी लगी तो माफी चाहूंगा। लास्ट एक कहानी बताना चाहता हूं सर। एक जंगल में शेर बहुत भूखा था सर, चार पांच दिन से कुछ नहीं मिला सर। अचानक उसको एक सफेद रंग का खरगोश दिखाई दिया। उसने कहा यार कुछ नहीं से ये खा लेता हूं। उसके पीछे भागा, खरगोश आगे शेर पीछे। दो किलोमीटर भागने के बाद खरगोश बिल में घुस गया। शेर को बड़ा आश्चर्य हुआ, यार पित्ता सा खरगोश हाथ नहीं आया, मैं जंगल का राजा, ताकत में बड़ा, हिम्मत में बड़ा। उसने आवाज लगाई है, खरगोश भाई एक बात बता, मैं जंगल का राजा हूं, ताकत में बड़ा हूं, हिम्मत में बड़ा हूं, वजन में बड़ा हूं, दौड़ मेरी ज्यादा है, फिर भी तू आज मेरे हाथ क्यों नहीं आया? तो अंदर से खरगोश ने बहुत सुंदर बात कही सर, पता है क्या बोला? वो मुस्कुरा के कहता है, महाराज आपके दौड़ने में और मेरे दौड़ने में फर्क था। आप दौड़ रहे थे अपने एक समय के लंच के लिए और मैं दौड़ रहा था मेरी लाइफ के लिए सर। मैं तमाम लोगों को बताना चाहता हूं सर, हम जितने लोग जुड़े हुए हैं ना सर इस चैनल पे, हम सब साधारण परिवार से आते हैं सर। RCM को लंच के लिए मत करिए सर, लाइफ के लिए करिए सर, ड्रीम के लिए करिए सर, चेंजिंग के लिए करिए सर। मैं आपसे वादा करता हूं सर, आप RCM में सौ परसेंट ताकत लगाओगे ना, मैं आपके साथ हजार परसेंट लगाऊंगा। और कमिटमेंट के साथ बोल रहा हूं सर, अगर आप इस कामयाबी की यात्रा में बीच में दुनिया से भी चले गए तो कसम खुदा की, आपकी आत्मा को जब तक स्टार रूबी नहीं बना देंगे तब तक जाने नहीं देंगे सर। ये हमारा आपसे वादा है सर। आपकी अपलाइन में, आपकी डाउनलाइन में जितने रॉयल्टी टेक्निकल अचीवर है ना सर, मैं भाग्यशाली हूं कि मुझे आप जैसे महान लोगों के साथ काम करने का मौका मिलता है, और मैं परम सौभाग्यशाली हूं कि मुझे आप जैसे दोस्त मिले। मैं जिंदगी में आप जैसे दोस्तों के साथ लाइफ गुजारना चाहता हूं और आप जैसे दोस्तों के साथ इस जिंदगी को एंजॉय करना चाहता हूं। मैं RCM में पैसे के लिए आया सर, बहुत पैसा मिला, बहुत प्यार मिला, इज्जत मिली, दौलत शोहरत इतना मिला सर, मेरा दामन छोटा रह गया सर। और आज मेरी दिल से एक ही इच्छा है सर, हर घर में इनकम जाए, हर चेहरे पे मुस्कान आए, इसके लिए हम काम करेंगे सर। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप लोगों से मिलकर अच्छा लगा। कोई बात बुरी लगे तो मुझे माफ करना सर। मैं हर हाल में आपको बड़े लेवल पे देखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं सर एक बार जितने लोगों का वीडियो ऑन है थोड़ा मुस्कुरा के ताली बजा दे तो मेरा भी दिन बन जाए सर, है ना। दुनिया का सबसे महंगा और सबसे सुंदर आभूषण यही है सर। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपसे मिलकर अच्छा लगा। Thank you, love you all sir. एक फिल्म आई थी मनोज सर,
जी सर।
पुष्पा शायद उसका नाम था। मेरे को ज्यादा फिल्म समझ में नहीं आई, पर उसका जो हीरो था ना, उसका एक डायलॉग बड़ा जबरदस्त था सर।
जी।
वो पता है जब भी कोई चैलेंज आता ना तो वो मुस्कुरा के खड़ा होता और ऐसे बोलता, अब साला रुकेगा नहीं, अब साला झुकेगा नहीं। और यही एक आदत ने उसको टॉप मोस्ट लेवल पे पहुंचा दिया। मैं तमाम लोगों को कहना चाहता हूं सर, कमजोर लोग रुकते हैं सर छोटी छोटी समस्याओं पे, ना मुश्किलें ना तकलीफें, तो क्या है मजा फिर जीने में, तूफान भी थम जाएंगे जब लक्ष्य रहेगा सीने में। इसीलिए बड़ा टारगेट बनाएं सर, बड़ा गोल बनाएं और उस पर डट जाएं सर। बहुत बहुत धन्यवाद, कामयाबी के बड़े लेवल पे आपका स्वागत है सर। Thank you.